सो फाइनली दोस्तों हम लोग लेके आ चुके हैं nitrogen O S four Poco X two, जिसको आप दूसरे डिवाइसेस में भी इंस्टॉल कर सकते हैं बेशक। और अगर आपको nitrogen os के जो फीचर्स वगैरह देखने तो आप इस वीडियो को पूरा देख सकते हैं। फिलहाल मैं इसको poco x2 में यूज़ कर रहा हूँ। जैसे कि आप देख ही सकते हो यहाँ पर nitrogen os लिखा हुआ है। कुछ ये सिस्टम के अंदर मुझे देखने को मिला पहली बार। आ, आ, मतलब बाकी के अंदर क्या होता है, यहाँ पर अबाउट फ़ोन के अंदर जाके यहीं कहीं आपको देखने को मिल जाता है android 10 के अंदर, कहीं पे एंड्रॉयड वर्जन जहाँ पे लिखा जाता है, लेकिन इसमें कहाँ लिखा हुआ है, सिस्टम के अंदर जाके, जो कि थोड़ा सा अलग बनाता है इस रोम को। साथ ही में और कुछ छोटे मोटे फैक्टर्स मुझे लगे जो मुझे लगा मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ। साथ ही में दोस्तों ये क्या है इसकी बात हम आगे नेक्स्ट वीडियो में या कभी और करेंगे। ये सिर्फ अभी आपको दिखाया है ऐसे ही, सजाने के लिए कुछ था नहीं साइड में तो रख दिया है। और मतलब एक टेम्पर्ड है तो किस तरीके का है इसके बारे में मैं आगे आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, करते हैं आज की टेक की बात andro guruji के साथ। तो सबसे पहले दोस्तों मैं इसके कुछ फीचर्स आपको बता देता हूँ। काफ़ी बढ़िया स्मूथ मुझे लगी है रोम अभी तक, जब मैं इसको यूज़ किया तो आप देख ही सकते हो कितनी ज़्यादा स्मूथ है। और एज डिफ़ॉल्ट सिम मैंने इसके अंदर अपनी डाली हुई है, जैसे कि मैं आपको पता ही है कि हमेशा डिफ़ॉल्ट सिम यहाँ पर डाल के ट्राई करता हूँ कि किस तरीके की रोम है और क्या कुछ यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको। यहाँ पर ऊपर की तरफ आप देख सकते हो नोटिफिकेशन पैनल कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पर जो वॉलपेपर ये कुछ इस तरीके का हमको देखने को मिलता है, मतलब डिफ़ॉल्ट pixel वाला वॉलपेपर यहाँ पर देखने को मिलता है। android 10 के साथ जो है रोम यहाँ पर आती है, जैसे कि आप देख ही सकते हो। फोकस मोड आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है, बेड टाइम इसके अंदर देख bed mode bed time mode इसके अंदर देखने को मिल जाता है। इसके बारे में आगे बात करते हैं। यहाँ पर यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें कुछ इस तरीके से, लेकिन मुझे यहाँ पर एक ऑप्शन मिसिंग लगा है जिसको शायद आप यहाँ पेंसिल से अपडेट कर सकते हो, डू नॉट डिस्टर्ब. ये बहुत ज़रूरी है, मेरे को काफ़ी काम आता है। अभी वीडियो बनाने के काम भी आ रहा है कि अभी किसी का नोटिफिकेशन वगैरह नहीं आएगा जब तक मैं वीडियो कंप्लीट नहीं कर लेता। इसके साथ ही यहाँ पर जियो वर्क कर रहा है, वोल्टी वर्क कर रहा है काफ़ी अच्छे से, इवन नेटिव वीडियो कॉल भी यहाँ पर काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। आपको यहाँ पर दोस्तों इसको इंस्टॉल करना भी मैं सिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको बोलना चाहूँगा एम आई ओ एस 12 को इंस्टॉल कर लीजिएगा, 12.0.1 जो कि इसका लेटेस्ट वर्जन है। आई होप आपको सब कुछ काफ़ी अच्छे से क्लियर से दिखाई दे रहा होगा। इसी तरीके के व्यू में दिखाना है अगली बार से तो बता देना, नहीं तो हम वैसे जो स्टैंड करके ऐसे बनाते थे वो वाला करना है तो आप वो भी कह सकते हो, हम उसी तरीके से फिर वापस बनाना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पर सबसे ऊपर की तरफ मैं बात करूँ तो यहाँ पर सेटिंग के अंदर हम जो लोग पहले ही चले गए हैं थोड़ा सा, तो यहाँ पर मैं बात करता हूँ बाकी चीज़ों की फटाफट से। यहाँ पर होम सेटिंग की बात कर लेता हूँ। होम सेटिंग में आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है। pixel लॉन्चर आपको इसको बाय डिफ़ॉल्ट देखने को मिल जाता है। साथ ही मैं यहाँ पर विजिट्स वॉलपेपर अगर मैं बात करूँ तो वॉलपेपर्स आपको यहाँ पर सारे देखने को मिल जाएंगे pixel वाले, आप इनका यूज़ कर सकते हैं काफ़ी ईजिली, देख सकते हैं आप यहाँ पर। और ये भी सब कुछ हो गया है और टेम्पर्ड भी भाई हमने चेंज कर लिया है, इसी का टेस्ट हो रहा है अभी। तो काफ़ी स्मूथ परफॉर्मेंस है। आगे इसके बारे में मैं आपको ज़रूर से बताऊंगा, लेकिन अग-, अगर आपको अभी बहुत जल्दी है बाय करने की तो जाके डिस्क्रिप्शन में बाय कर सकते हैं किसी भी डिवाइस के लिए, काफ़ी सारे डिवाइस के लिए आपको देखने को मिल जाएगा।
तो चलते हैं यहाँ पर, मैंने यहाँ पर काफ़ी सारी थोड़ी बहुत गेम भी करी है, गेमिंग करी है थोड़ी बहुत, मतलब आज चलाई है मैंने पूरे दिन, ऐसा कुछ ज़्यादा नहीं चलाई, लेकिन हाँ बिल्कुल चलाई है मैंने और मुझे काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस लगी है यहाँ पर। इवन दो काफ़ी मतलब स्मूथ परफॉर्मेंस है काफ़ी दूसरी रोमों से। सो यहाँ पर देख सकते हैं फटाफट से यहाँ पर सेटिंग के अंदर चलते हैं और सेटिंग के अंदर दिखाने के बाद मैं आपको बाकी चीज़ें भी दिखा दूंगा। तो यहाँ पर सेटिंग के अंदर हमको नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग जो है नॉर्मल देखने को मिल जाती है, ऐसा कोई बहुत बड़ा चेंज देखने को मिलता, ये भी कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं है। यहाँ पर बैटरी की बात कर लेते हैं, बैटरी यहाँ पर जो है हंड्रेड परसेंट चार्ज करती है तो और दो घंटा यूज़ कर लिया, स्क्रीन यूसेज आप देख सकते हैं दो घंटा यूज़ कर लिया, सेवेंटी टू परसेंट हो गई है बैटरी। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिएगा कि किस तरीके की बैटरी चल रही है। मेरा यूसेज पैटर्न आप जानना चाहेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके की चीज़ें मैंने यहाँ पर यूज़ करी है, यहाँ भी जैसे कि आप देख सकते हैं। इसको फुल करने से पहले भी मैंने दो गेमिंग वेमिंग थोड़ी सी कर ली थी, लेकिन फुल करने के बाद जो है अभी आप ये स्टेट्स यहाँ पर देख पाएंगे, ये कुछ स्टेट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं डिस्प्ले के अंदर चलते हैं, डिस्प्ले के अंदर आप यहाँ पर ब्राइटनेस लेवल देख सकते हो, डार्क मोड देख सकते हो। डार्क मोड एक बार चेकआउट कर लेते हैं किस तरीके का, तो काफ़ी क्रिस्प और पिच डार्क मोड इसके अंदर देखने को आपको मिल जाएगा। इवन दो मैं अभी इसी को पसंद करता हूँ, लेकिन अभी मैंने अपने हिसाब से उसको सेट नहीं किया है, क्योंकि यार अभी आपके लिए अभी दूसरा भी वीडियो बनाना है जो कि ज़ेन ओ एस के ऊपर होगा। ठीक है, तो यहाँ पर चलते हैं बाकी चीज़ों की तरफ। तो यहाँ पर डिस्प्ले कटआउट साइज़ वगैरह देखने को आपको मिल जाएगा, साथ ही में लॉक स्क्रीन के लिए डैशबोर्ड कंडीशन वगैरह भी आपको देखने को इसके अंदर मिल जाएगी। यहाँ पर चलते हैं साउंड की तरफ। तो साउंड की तरफ इसके अंदर डिफ़ॉल्ट साउंड आपको देखने को नहीं मिलती है। रिंगटोन जो है डिफ़ॉल्ट यहाँ पर लगी देखने को नहीं मिलती है, खुद से सेट करनी पड़ती है। जी हाँ दोस्तों, खुद से सेट करनी पड़ेगी आपको। मेरे साथ भी क्योंकि यही हुआ है, मैं भी ट्राई कर रहा था। देखिए डिफ़ॉल्ट में अभी तक अलार्म साउंड कुछ भी नहीं है, नन है, नोटिफिकेशन साउंड नन है। मैंने फ़ोन की रिंगटोन अभी खुद से सेट किया है, भैया कॉल वॉल आ रहे थे पता ही नहीं चल रहा था। लाइव कैप्शन आपको यहाँ से साइड से देखने को मिल जाएगा, कुछ इस तरीके से है। फर्स्ट टाइम इसको मैंने ऑन किया था तो ये यहाँ पहुँच गया था पैनल साउंड वाला, फिर उसके बाद फिक्स हो गया अपने आप, पता नहीं पीछे चला गया था, फिर यहीं पे आ रहा है अब। और यहाँ पर आपको लाइव कैप्शन का एक छोटा सा यहाँ पर नीचे की तरफ ये भी देखने को मिल जाता है, तो ये काफ़ी बढ़िया बात है, यहाँ पर देख सकते हो। साथ ही में चलते हैं स्टोरेज के ऊपर। तो स्टोरेज पे यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। और प्राइवेसी प्रोटेक्शन की बात करते हैं तो भाई साहब प्राइवेसी सबसे ऊपर, और प्राइवेसी भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। फेस अनलॉक आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छी बात है कि फेस अनलॉक इसके अंदर देखने को मिल रहा है। साथ ही में यहाँ पर आप फिंगरप्रिंट भी काफ़ी अच्छे से यूज़ कर पाओगे। और मैं आपको थोड़ा सा एक एग्जांपल दे देता हूँ कि किस तरीके का फिंगरप्रिंट यहाँ पर काम कर रहा है, तो देखिएगा। तो ये एक बारी हो गया, दो बारी हो गया, मतलब आप हर बारी जो टच करेंगे तो खुल जाएगा, ऐसा कोई दिक्कत वाली मुझे नहीं लगा। और आपको इसको प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, बिना प्रेस करे भी काम हो जाता है। इवन आप प्रेस भी कर सकते हैं, ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड नहीं करता, आप टच करके भी यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको स्मार्ट लॉक का भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है, और ये सब आपको तब मिलेगा भाई साहब जब आप इसके अंदर जी ऐप्स भी इंस्टॉल करेंगे। रिकमेंडेड जी ऐप्स मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके उसको भी फ्लैश करना होगा। किस तरीके से करना होगा वो तो मैं आपको आगे बताऊँगा ही। देख सकते हैं यहाँ पर बाकी एक्सेसिबिलिटी वगैरह के फीचर्स भी एक बारी मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके की दिखती है भाई।
वही है कुछ यहाँ पर कोई बड़ा चेंज मुझे नहीं देखने को मिल रहा है, तो बिल्कुल सेम है। हैप्टिक वगैरह फीडबैक वगैरह भी आप बंद वहाँ से कर सकते हो। डिजिटल वेलबिंग आपको यहाँ पर बीटा मैंने इंस्टॉल किया हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हो। गूगल वगैरह भी आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो, गूगल अकाउंट का है ये तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर पर्सनलाइजेशन की बात कर लेते हो तो स्टेटस बार का जो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी आपकी थोड़ी बहुत कस्टमाइजेशन, कम कस्टमाइजेशन है लेकिन ओके है मेरे हिसाब से। यहाँ पर नेटवर्क इंडिकेटर आपको देखने को मिल जाता है, बैटरी आइकन को चेंज करने का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, स्टेटर स्टेटस बार में कौन सी आइटम आपको चाहिए इसका भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो काफ़ी इनफ है। और यहाँ पर आप जो है यहाँ हाइड कर सकते हैं नेटवर्क स्पीड इंडिकेटर का एरो जो होता है, मतलब जो एरो आते हैं नेटवर्क स्पीड इंडिकेटर के साथ। सो ये कुछ यहाँ पर चीज़ें हैं। इसके बाद ये बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर ऑन ऑन होके आई थी चीज़ें। ब्राइटनेस स्लाइडर जो है यहाँ पर आप कुछ सेटिंग से जो है यहाँ पर उसको रखना है या नहीं रखना है आपकी इच्छा है, इसको ऑफ कर देंगे तो यहाँ से गायब हो जाएगा, लेकिन भाई ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। बॉटम में रखना है तो बॉटम में भी कर सकते हो, वैसे तो अप में ही ठीक रहता है। बाकी ब्राइटनेस का आइकन आपको चाहिए कि नहीं ये भी आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको साइड में आइकन देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। सो ये कुछ इस तरीके का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर बात करते हैं आगे, यहाँ पर कुछ क्विक सेटिंग की हमने कर ली बात, बटन्स की मतलब ज़्यादा ऑप्शन नहीं है जैसे कि मैंने आपको बताया। बटन्स के अंदर आपको अभी देख सकते हो ये कुछ यहाँ पर ऑप्शन मिलते हैं, यहाँ पर प्लेबैक कंट्रोल मिल जाता है, साथ ही में यहाँ पर वॉल्यूम रॉकर वेकअप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें कुछ इस तरीके से आप वॉल्यूम का कीज़ को दबा के आप आंसर भी कर सकते हो कॉल को, तो ये भी आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है। आई थिंक को बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, पता नहीं कौन यूज़ करता होगा। नेविगेशन बार के अंदर चलते हैं तो नेविगेशन बार के अंदर आपको यहाँ पर अलाउ नेविगेशन बार और यहाँ पर इन्वर्ट लेआउट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर कोई यूज़फुल नहीं है फिलहाल के लिए, क्योंकि हमारे पास तो android 10 के जेस्टर्स हैं। यहाँ पर कुछ जेस्टर्स भी हमको देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो तो screen off power button torch वाला जेस्टर जो है देखने को मिल जाएगा। साथ ही में यहाँ पर double tap to status bar for मतलब स्लीप में डालने के लिए फ़ोन को, और लॉक स्क्रीन पे भी डबल टैप करके आप जो है ऑन कर सकते हो, कुछ मतलब लॉक स्क्रीन पे भी स्लीप ही करने के लिए भाई साहब ऑप्शन, ठीक है भाई। इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं बाकी चीज़ों की, तो लॉक स्क्रीन के अंदर आपको कुछ इस तरीके की चीज़ें देखने को मिल जाती है। फिंगरप्रिंट वाइब्रेशन वगैरह बंद करने के लिए यहाँ पर पावर मेन्यू में आप काफ़ी सारी और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं। इवन यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी आपको देखने को मिल जाता है। स्क्रीनशॉट यहाँ पर लेके देख लेते हैं, लॉन्ग स्क्रीनशॉट का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है कि नहीं। यहाँ पर करते हैं हम एक स्क्रीनशॉट और कोई लॉन्ग स्क्रीनशॉट इसके अंदर हमको देखने को नहीं मिलता। इवन आप यहाँ पर रिकॉर्डिंग तो कर पाएंगे काफ़ी अच्छे से, लेकिन फ़िलहाल के लिए कोई स्क्रीनशॉट लॉन्ग स्क्रीनशॉट का ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। nitrogen os की परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी ठीक ठाक लगी है और आप इसको डेली बेसिस पे यूज़ कर सकते हैं, अप्रूव्ड है मेरी तरफ से। लेकिन एक ही दिक्कत है भाई साहब, सी टी सी पास नहीं हो रहा है फ़िलहाल के लिए। अगर आप आ, मतलब पेमेंट वाली एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हैं तो वो अभी पास नहीं कर रहा है, पता नहीं क्या दिक्कत है। मैजिस्क के साथ विदाउट मैजिस्क मैंने अभी चेक नहीं किया था, सो वो आप चेक कर सकते हो बाद में।
और इसके अलावा यहाँ पर बाकी चीज़ों की बात करता हूँ तो यहाँ पर नोटिफिकेशन की बात हो गई तो नोटिफिकेशन में आपको यहाँ पर battery charging light, notification light, heads up, वो यहाँ पर vibrate on connect, vibrate on call, ये सारी चीज़ें आप चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आते हैं नेक्स्ट मिसलेनियस ऑप्शन के अंदर आपको यहाँ पर वेकअप ऑन चार्ज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर काफ़ी बकवास है, क्या करना है इसका। उसके बाद कुछ यहाँ पर डिवाइस स्पेसिफिक सेटिंग आ जाती है। जी हाँ दोस्तों, इसके अंदर आपको ऑप्शन मिल जाता है सिक्सटी और नाइन्टी हर्ट्ज और वन ट्वेंटी हर्ट्ज के अंदर जो है स्विच करने का, जो कि काफ़ी कमाल की बात है। यहाँ पर तीन तीन ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। अब आपकी इच्छा है नाइन्टी हर्ट्ज में रखना ज़्यादा बेटर रहता है, लेकिन मुझे वन ट्वेंटी हर्ट्ज की आदत है तो मैं यहाँ पर इसको वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे ही रखूँगा। पिल स्टाइल नॉच ऑफ या ऑन करने का आपके पास ऑप्शन है, फिलहाल मैंने ऑफ कर रखी है, जिस वजह से मेरे को यहाँ पर दो होल यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो काफ़ी कमाल के ऑप्शन मेरे को इसके साथ लगे। इसके साथ यहाँ पर आपको डिवाइस स्पेसिफिक सेटिंग के अंदर आपको ये भी मिल जाता है, एम आई का जो वो स्पेसिफिक वाला आता है ना ऑप्शन, वो आपको देखने को मिल जाता है कि कौन सा फ़ोन है, कौन सा ईयरफोन है आपका, उसको लगाने के बाद आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। हाई फाई का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी कमाल की बात है। इवन तो यहाँ पर आपको थंब प्रोफाइल्स का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप gaming profile, performance, battery, benchmark, camera और डायलर वगैरह में भी कर सकते हैं इसको सेट, ठीक है। तो ये काफ़ी ठीक ठाक ऑप्शन है। यहाँ पर थंबल्स आप चेंज कर सकते हैं, मैंने थंबल चेंज करके नहीं देखे अभी। इसके बाद यहाँ पर पिकअप फ़ोन सेंसर है, मतलब जब आप यहाँ पर उठाओगे फ़ोन को तो अपने आप लाइट वाइट जल जाएगी, ऐसा कुछ है। बैक करते हैं, यहाँ पर चलते हैं सिस्टम की तरफ। यहाँ पर आपको लैंग्वेज जेस्टर्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जेस्टर्स के अंदर आप सिस्टम नेविगेशन के अंदर जाते हैं, सिस्टम नेविगेशन के अंदर आप सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी android 10 की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर कोई भी आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। इवन आप यहाँ पर मेरे को थोड़ी सी प्रॉब्लम यही लगी है बस कि आपको यहाँ पर नीचे बॉटम की तरफ जो है इसको बंद करने का कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास। इसको बंद करने का एटलीस्ट ऑप्शन देना चाहिए था कि ताकि ये जो स्पेस को हम यूज़ कर पाएँ। मेरे को ये पसंद नहीं है, आपको पसंद है कि नहीं बताइएगा मुझे ज़रूर से। बाकी आपको मैं छोटी मोटी चीज़ें और बता दूँ तो यहाँ पर android 10 के अंदर चलते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं नाइट्रोजन फोनिक्स, ठीक है। और यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर अपडेट 10 यहाँ पर आप देख सकते हो सितंबर 5 के हैं। बाकी सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से वर्क कर रही है, मुझे यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं देखने को मिली। कर्नल भी यहाँ पर इन्होंने इल्यूजन प्लस वाला यूज़ किया गया है, ठीक है। और बाकी सारी चीज़ें तो आपको चेकआउट करा ही दी है। अब इंस्टॉलेशन कर लेते हैं फटाफट से। आपको कुछ नहीं करना है, सबसे पहले यहाँ पर वॉल्यूम अप बटन और पावर बटन को एक साथ प्रेस करना है। ऑन में भी कर सकते हो, ऑफ में भी कर सकते हो, जैसे आपकी इच्छा है। टी डब्ल्यू आर पी इंस्टॉल्ड होनी चाहिए और बूट लोडर यहाँ पर अनलॉक होना चाहिए। मतलब बूट लोडर अनलॉक होगा तो बेसिकली आपका जो है सारा काम कंप्लीट हो जाएगा, टी डब्ल्यू आर पी इंस्टॉल हो जाएगी। टी डब्ल्यू आर पी का मैं वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जाना है, वन टू थ्री दबाना है, मतलब मेरा पासवर्ड वन टू थ्री फोर। तो यहाँ पर ये चल नहीं रही है, इसको एक बारी ऑफ़ करो, फिर इसके बाद एक बारी ऑन करो और हेयर वी गो. सो यहाँ पर वन टू थ्री फोर दबाते हैं और यहाँ पर ओके करते हैं और ये डॉट डल गया यार। ओके सो फाइनली <laughs> बहुत सारी मशक्क़त करने के बाद हमने इसको खोल ही लिया। सबसे अच्छी बात आप देख रहे हो रिफ्लेक्ट नहीं करता यार, कितना कम रिफ्लेक्शन है।
मैट फिनिश के साथ आ रहा है टेम्पर्ड, ज़रूर से चेकआउट कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर मैं इसको घुसाता हूँ, पोको एम टू प्रो और poco x2 दोनों के लिए ही मिल जाएगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो है मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर ली अपनी ओ टी जी, इसी के अंदर बेसिकली मेरी nitrogen os यहाँ पर और साथ ही में आ, क्या बोलते हैं उसको <laughs> जी एप्स इंस्टॉल है, ठीक है। यहाँ पर इंस्टॉल के अंदर चलते हैं और यहाँ पर मैं वाइप नहीं कर रहा डेटा, आपको यहाँ पर वाइप भी नहीं करना है, मैं बताता हूँ कब आपको वाइप करना है डेटा। तो यहाँ पर मैं रखता हूँ और साथ ही मैं यहाँ पर आप सबसे पहले आपको nitrogen os में जाना है, ठीक है, इसको यहाँ पर फ्लैश कर देना है। इससे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया M I U I twelve point zero point one install होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो सारे फंक्शन काफ़ी अच्छे से काम नहीं कर पाएंगे। सॉरी, यहाँ पर मैंने कैमरे के बारे में आपको नहीं बताया, इसके अंदर डिफ़ॉल्ट कैमरा देखने को मिलता है गूगल वाला, बेकार सा घटिया सा एकदम, कोई ए एन एक्स कैमरा या गूगल कैमरा इंस्टॉल कर लेना न्यू वाला। तो यही बताना था बस, इसके अंदर आप देख ही सकते हो इस तरीके से ये काम कर रहा है और काफ़ी अच्छे से काम कर रही है। मुझे यहाँ पर कोई भी दिक्कत यहाँ पर देखने को नहीं मिली अभी तक, जितना मैंने इसको यूज़ किया है, जितनी देर मैंने इसको यूज़ किया है, दो ढाई घंटा, अभी तक तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं दिखाई दी है। इन फ्यूचर मुझे कोई प्रॉब्लम मिलती है तो मैं आपको ज़रूर से इन्फॉर्म कर दूंगा। मेरा टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही में इंस्टाग्राम पे फॉलो करो यार, थोड़ी सी भाई की फॉलोइंग वॉलोइंग बढ़ाओ। सो फाइनली दोस्तों हमारी जो रोम है वो इंस्टॉल हो चुकी है। साथ ही में आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो नीचे की तरफ यहाँ पे देखेंगे तो मैजिस्क भी इंस्टॉल हो गया है अपने आप। ये इस रोम की कुछ एक मुझे खास बात लगी है कि ये अपने आप अगर अगर पुराने वाले में जो है आपका रूट होगा और आप अपडेट करेंगे तो अपने आप नए वाले में भी रूट हो जाएगा ऐड ऑन होके। तो ये कुछ यहाँ पर कुछ खास देखने को मिलता है। देखिए फ्रेंड्स, इंस्टॉल होने के बाद आपको यहाँ पर जी ऐप्स इंस्टॉल नहीं करने हैं, एक बारी फ़ोन को रिबूट कर लेना है। रिबूट करना है लेकिन रिकवरी में करना दोस्तों, डायरेक्टली सिस्टम पे मत करना, बूट लूप पे फंस जाओगे। तो यहाँ पर देख सकते हो पोको लिखा आ गया है और पोको लिखने के बाद वापस से हम लोग जो है रिकवरी के अंदर बूट भी कर गए हैं। अब आपको यहाँ पर दोस्तों क्या करना होगा, आपको यहाँ पर फॉर्मेट डेटा भी करना था, मतलब इससे पहले भी कर सकते हो, रिबूट करने से पहले आप कर लोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। मैं यहाँ पर रिबूट करने के बाद फॉर्मेट कर लेता हूँ, बट मैं करूँगा नहीं सॉरी <laughs> क्योंकि मेरा कुछ डेटा वेटा है तो पहले मैं उसको उठा लूँ और उसके बाद मैं आपको पता ही है ज़ेन ओ एस का भी वीडियो बनाना है आपके लिए। आपको थोड़ा जल्दी है थोड़ा, तो इसीलिए <laughs> उसको भी आज ही कंप्लीट कर लेंगे और उसके फीचर्स के बारे में बता दूंगा, वो मेरा फुल रिव्यू नहीं होगा ज़ेन ओ एस के ऊपर। तो ये थोड़ा फुल व्यू भी आप कह सकते हो, लेकिन वो वाला फुल रिव्यू यहाँ पर नहीं होगा। यहाँ पर देखिए आप वाइप की तरफ जाना रिबूट करने से पहले या रिबूट करने के बाद, जैसा आपको अच्छा लगे। उसके बाद एडवांस वाइप में जाना, एक बारी डेल्विक डेटा इंटरनल कैचे उड़ा देना, माइक्रो एस डी कार्ड या ओ टी जी के अंदर आपका अगर वो होगा तो उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, तो जस्ट इग्नोर दैट, जस्ट आपको सारे को वाइप इस तरीके से कर देना, स्वाइप टू वाइप करके कंफर्म कर देना। साथ ही में यहाँ पर फॉर्मेट डेटा पे जाना है, यहाँ पर येस आपको टाइप करना है। येस टाइप करने के बाद आप यहाँ पर ओके दबा देंगे, फॉर्मेट हो जाएगा डेटा, ठीक है। तो इतना करने के बाद दोस्तों आपको जो है आपकी रोम सक्सेसफुली अभी इंस्टॉल हो चुकी है। इसके बाद आपको जी एस भी जाके जो है कुछ इस तरीके से इंस्टॉल कर लेने हैं। सो देखते हैं यहाँ पर सिस्टम के अंदर रिबूट कर लेते हैं हम, कुछ वाइप वाइप कुछ नहीं करना है।
अगर मैजिस्क इंस्टॉल करना है तो भैया वो भी इंस्टॉल कर लेना। मेरे केस में क्या था, मैंने मैजिस्क ऑलरेडी जो है पिछले वाले से ही इंस्टॉल हो गया है, मैजिस्क इंस्टॉल कर सकते हो। बाकी आप पे पेमेंट ऐप में आप दोस्तों यहाँ पर पेटीएम को यूज़ कर पाएंगे, मुझे यहाँ पर कोई इशू नहीं हुआ। लेकिन माई जियो ऐप को मेरे को यहाँ पर इशू आ रहा था, वो रूट डिटेक्शन कर रहा था, जिस वजह से जो है नहीं चल रहा था। इवन टाटा स्काई और ये माई जियो वगैरह ये सारे जो है रूट डिटेक्शन कर रहे थे। इसके बूटिंग लोगों की बात करूँ तो कोई बूटिंग लोगो नहीं है, सिंपल एंड्रॉयड लिखा जाता है। ये पोको बूट लूप में जा रहा है मुझे लग रहा है, बट एक बार ये बंद होने के बाद ये पता नहीं ऐसा क्यों करता है। अब शायद हो जाए बूट, देखते हैं। फ़ोन जो है मेरा यहाँ पर बूट लूप में फंस चुका है दोस्तों, पूरा प्रोसेस यहाँ पर फिर से करना पड़ेगा। सो फ्रेंड्स, मैं वो पूरा प्रोसेस आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी किस तरीके से करनी है, उस तरीके से करोगे तो बूट हो जाएगी, बट मेरे साथ तो है यहाँ पर बूट लूप में फंस गया हूँ मैं। तो ये कुछ इस तरीके का है, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो जो है वो काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यहाँ पर चैनल को SUBSCRIBE कर लो, वीडियो को यहाँ पर ज़रूर से लाइक कर लेना और कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा। फिलहाल तो ये रोम बूट लूप में चली गई, अब आएगी डायरेक्टली यहाँ पर ज़ेन ओ एस। मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों।